Hello everyone, Assalamualaikum, कैसे हो सभी लोग, I hope कि सभी अच्छे ही होंगी आज का जो हमारा वीडियो रहने वाला है, वो हम बात करने वाले हैं कि वो students जिनका कुछ subject रह गया था, उनका date चिट जो है वो change हो गया है वो date चिट है क्या और किस date आपको अब exam होने वाला है क्योंकि कुछ ऐसे subject हैं जिनका exam अब दूसरे date में लिया जाएगा और वो students कौन से हैं, कौन से standard के हैं, वो मैं आपको आगे बता दूँगा notification में लिखा है साप साप तो चलो जी, इस वीडियो को start करते हैं, लेकिन उससे पहले छोटी से request हैं भी तक आपने अगर subscribe नहीं की है, तो आप subscribe कर सकते हो, bell icon भी on करना, whatsapp group की link description में मिल जाएगी interested हो तो आप join कर सकते हो, सबसे पहले आपको क्या करना पड़ेगा, optional website पर आना पड़ेगा जो कि इस time आपको नजर आ रही है, optional website जेके बॉस की optional website है, यहां पर आपको आना पड़ेगा, यह आपको new chairperson है, ठीक है, जेके बॉस का और यहां पर आपको थोड़ा सा नीचे आना है, अगर जमू की, जमू डियोजन की बात करेंगे, नीचे जाएंगे, किश्मी डियोजन की बात करेंगी, दोनों का procedure सेम ही रहता है सबसे पहले हम यहां यह डाउनलोड करने वाले हैं, notification change examination, ठीक है, इस पर हम click करेंगे, ठीक है तो जब यह click हो जाएगी न, उसके बाद यह download हो, इनके बाद ही open हो रहे ही, open होने के बाद यहां पर लिखा है, वो students, चाहे वो जमू के हैं, चाहे वो क्रिश्मीर के हैं, चाहे वो भिमना के हैं, ठीक है, यहां फिर वो लदाक के हैं, तो यहां पर notification जो है, वो release की गई है notification में लिखा है कि वो students जो class 10th में हैं, किस में? class 10th में है, वो students जो soft zone में आते हैं, जिनका exam अभी चल रहा है, class 10th का, और कोई student ऐसा है जिनका अभी start नहीं हो गया है, अब यहां पर उन्होंने कहा है कि वो students जिनका music subject है, ठीक है, music subject है, उनका exam जो है, वो 26 March को लिया जाएग ठीक है, दूसरा point यहां पर लिखा है, जिनका mathematics है, यहां पर लिकाए mathematics का, painting का, यहां फिर art का, ठीक है, उनका date जो है, उनका date अब होने वाला है, 25 का, उनका पहला date था, वो schedule हो गया है, यानि कि उनका 25 का अब paper नहीं है, ठीक है, अब उनका paper जो है, वो 26 March को लिया जाएग ठीक है ये बात आपको याद रखनी चाहिए ये आपको रफ पर लिखा हो भी इस टाम जो भी student mathematics में आता है उनको लिखना पड़ेगा आपने रफ पर कि 26 मार्श को अब मुझे mathematics का पेपर रहने वाला है ठीक है और ये जो यहां पर लिखा हुआ है ये उन students के लिए है जो मु कश्मीर में आते हैं ठीक है यूटी में आते हैं उनके लिए अवलेबल है ठीक है और ये जो नोटिफिकेशन है ये आपको आप्शिल वेबसेट पे भी मिल जाएगी तो मैं आपको डिरेक्ली वाटसब पे ये सेंड करूंगा आप अच्छे से पढ़ सकते हो ये ठीक है इ कर पसना इतू